नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Vedic Drishti पर। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। कर्ज से मुक्ति के लिए आज ही आजमाएं ये टोटके, धन वृद्धि में होंगे सहायक। ज्यादातर लोग दिन रात मेहनत करते रहते हैं कि कैसे भी कर्ज से मुक्ति मिल जाए और जीवन पटरी पर आ जाए, लेकिन कई बार तो मेहनत करने के बाद भी अच्छा फल नहीं मिलता। तंत्र शास्त्र में कर्ज मुक्ति और दरिद्रता दूर करने के लिए कुछ विशेष टोटके व उपाय बताए गए हैं। इन टोटकों व उपायों से जिंदगी में फिर आर्थिक समृद्धि के योग बनना शुरू हो जाते हैं। महंगाई के दौर में आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया हो गया है। कई बार अपनी और परिवार की ज़रूरतों के लिए कर्ज लेने की स्थिति बन जाती है, क्योंकि जो सैलरी मिलती है या आमदनी होती है वह मंथली खर्चों को पूरा नहीं कर पाती और फिर यही जिंदगी को मुश्किल में डाल देते हैं। कभी मंथली किश्त तो कभी दूसरों से लिया गया धन को चुकाते चुकाते पूरी जिंदगी खत्म हो जाती है, लेकिन फिर भी यह कर्ज खत्म नहीं होता। आज हम आपको कुछ ऐसे टोटकों के बारे में बताने जा रहे हैं जो कर्ज मुक्ति के लिए बेहद कारगर साबित हो सकते हैं, क्योंकि कर्ज मुक्त जीवन ही सबसे खुशहाल जीवन होता है। आइए जानते हैं ऐसे टोटकों के बारे में जो ना सिर्फ कर्ज से मुक्ति दिला सकते हैं बल्कि धन वृद्धि में भी सहायक होंगे। नंबर 1, इस उपाय से धन प्राप्ति के बनते हैं मार्ग। तंत्र शास्त्र में सियार सिंगी बेहद चमत्कारी माना जाता है। अगर आपको सियार सिंगी मिल जाता है तो उसको एक डिब्बी में रख लें और उसको हर पुष्य नक्षत्र में सिंदूर चढ़ाते रहें। इस उपाय को करने से शीघ्र फल मिलती है और कर्ज की समस्या धीरे धीरे खत्म होने लगती है। वहीं अगर आपको हत्था जोड़ी मिल जाता है तो उस पर सिंदूर लगाकर धन के स्थान जैसे अलमारी या तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से आर्थिक लाभ मिलता है और धन प्राप्ति के मार्ग भी बनते हैं। नंबर 2, इस उपाय से आर्थिक समृद्धि के बनते हैं योग। कर्ज मुक्ति के लिए शनिवार के दिन स्नान ध्यान से निवृत्त होकर सुबह शाम पीपल के वृक्ष की पूजा करें और आटे का बना चौमुख दीपक जलाएं। दीपक जलाने के बाद 11 परिक्रमा करें और परिक्रमा करते समय अपनी समस्या के बारे में अवगत कराएं। इसके बाद आप अपनी नाप का एक काला धागा लें और उसको एक नारियल पर पूरी तरह लपेटकर बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। ऐसा करने से कर्ज धीरे धीरे खत्म होने लगता है और आर्थिक समृद्धि के शुभ संयोग बनते हैं।
नंबर 3, इस उपाय से होगा कर्ज दूर। सोमवार के दिन एक रुमाल, एक चांदी का पत्ता, 5 गुलाब के फूल, थोड़े से चावल व गुड़ लें और भगवान विष्णु व माता लक्ष्मी के मंदिर में जाएं। इसके बाद विष्णु जी व लक्ष्मी जी की मूर्ति के सामने रुमाल को रख दें और बाकी की चीज़ों को 21 बार गायत्री मंत्र का पाठ करते हुए बारी बारी से रुमाल पर रख दें। जब सारी चीज़ें रुमाल पर आ जाएं तो फिर उन सभी चीज़ों को इकट्ठा करते हुए भगवान से कर्ज मुक्ति की प्रार्थना करें। यह उपाय आपको लगातार 7 सोमवार तक करते रहना है। नंबर 4, इस उपाय से मिलेंगे चमत्कारी परिणाम। अगर आप कर्ज की भारी समस्या से जूझ रहे हैं तो श्मशान के कुएं का जल लाकर किसी पीपल के वृक्ष पर अर्पित कर दें। ऐसा आप सुबह या शाम किसी भी समय कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि जब आप यह टोटका करें तो इसके बारे में किसी को भी ना बताएं। अकेले जाएं और इस उपाय को करके घर आ जाएं। ऐसा आप लगातार 6 शनिवार करें। इसके बाद आपको चमत्कारी परिणाम दिखने लग जाएंगे। नंबर 5, इस उपाय से होगी तरक्की। हर रोज 50 ग्राम मसूर दाल का दान करें और भगवान गणेश की पूजा के बाद दूर्वा व मोदक का भोग लगाएं। साथ ही शनिवार के दिन काले कुत्ते को सरसों के तेल की चुपड़ी रोटी खिलाएं। लाल किताब का यह उपाय आपके लिए बेहद शुभ फलदायी साबित होगा। इस टोटके से जीवन में तरक्की के मार्ग बनते हैं और कर्ज में भी कमी आती है। नंबर 6, इस उपाय से दरिद्रता होगी दूर। 5.25 किलो के आटे में 1.25 किलो गुड़ मिलाकर उनकी रोटियां बना लें और फिर उन रोटियों को गुरुवार की शाम को गाय को धीरे धीरे खिला दें। इस उपाय को आप लगातार 3 गुरुवार तक करते रहें। ऐसा करने से कर्ज की समस्या से मुक्ति मिलती है और दरिद्रता का नाश होता है। वहीं अगर आप गेहूं पिसवाते हैं तो गुरुवार के दिन ही पिसवाएं और बाजार से लाते हैं तो गुरुवार के दिन ही लाएं। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। फिर मुलाकात होगी एक नए और ताज़ा एपिसोड में। अब तक के लिए नमस्कार।